Hello viewers, miningmadeeasybyatul में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Atul दुबे और आज हम लोग माइन मशीनरी का सेवेंथ वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम एक चीज आप लोगों को थैंक्स करना चाहेंगे अपने व्यूअर्स को कि जो भी आप हमारे अभी तक वीडियो देख रहे हैं, चाहे आगे जो भी देखेंगे, इसमें जो जितने भी पिक्स होते हैं वो आप ही लोगों द्वारा भेजा गया रहता है। हमको किसी किसी कोई मेल भेजता है, कोई टेलीग्राम कर देता है या फिर व्हाट्सएप पे या फिर अदर सोशल मीडिया में। तो हम उसके लिए बहुत आप लोगों को थैंक्स बोलेंगे कि इतना अच्छा हमारा अट्रैक्टिव वीडियो बनाने के लिए आप ही लोगों की वजह से ये सब होता है। Thank you very much for your support. और अब चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे safety डिवाइसेस जो कि हम लोग rope haulage system में यूज करते हैं। तो without wasting time let's start. यहाँ पर दिख रहा है आपके, अ, स्क्रीन पे जो है डिफरेंट लिस्ट है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि safety डिवाइसेस होते क्या हैं। safety डिवाइसेस को डिफाइन कर सकते हैं हम लोग कि वो डिवाइसेस जो कि हम लोग rope haulage system में यूज करते हैं जिससे हमारा एक्सीडेंट हॉलेज द्वारा, मतलब हॉलेज के कारण से कोई एक्सीडेंट ना हो सके, तो ऐसे डिवाइसेस को हम लोग बोलते हैं safety डिवाइसेस। ओके, तो safety डिवाइसेस बहुत तरीके हैं, यहाँ पे लिस्ट है, हम लोग एक एक करके इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहला हमारा safety डिवाइस जो होगा वो हो गया stop block. Stop block generally incline के टॉप पर लगता है। ओके, इसमें मेजर दो पार्ट्स होते हैं। एक तो स्टाउट बीम होता है जो कि हमारा जो ट्रैक है इसके एक एंड पे पाइवट किए हुए हैं, पिन किए हुए हैं इसको, और एक सपोर्ट बीम भी होता है जब ये इधर जाएगा तो इसको सपोर्ट करने के लिए। इसको और अच्छे से समझते हैं। देखिए यहाँ पे इस पर्टिकुलर पिक में, इसमें जो है यहाँ पर एक स्टाउट बीम है जिसको हम लोग क्या किए हैं, हिंज करके रखे हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, और एक हमारा जो है छोटा सा बीम और है कि इसको सपोर्ट करेगा इस पर्टिकुलर बीम को। और दूसरा इसका काम क्या है कि जो भी हमारा ऑपरेटर इसको ऑपरेट करता है उसका पैर दब ना जाए इस पर्टिकुलर चीज से, सरक के जब ये इधर आएगा दब ना जाए, इसीलिए हम लोग इसका यूज करते हैं। ठीक है, ये था इसका अरेंजमेंट। ये दोनों ट्रैक्स के एक एक एंड पे पाइवटेड रहते हैं। अब यहां पर जो दिख रहा है ये है इसका ऑफ कंडीशन, इसका ऑन कंडीशन हो गया यहां पर दिखाया हुआ है। अब इसका वर्किंग समझ लेते हैं। जब भी हमारा टब्स ऊपर पहुंच जाता है या फिर खलिया को नीचे, मतलब एम्प्टी टब्स को नीचे भेजने से पहले हम लोग क्या करते हैं कि उसको क्लिप करते हैं, अच्छे से रोप से अटैच करते हैं, ये सब करते हैं। तो उस टाइम में टब का बैकवर्ड मूवमेंट, मतलब नीचे की तरफ ना हो जाए, उस चीज के लिए हम लोग स्टॉप ब्लॉक को लगा के रखते हैं। इसको एंगेज करने के लिए या फिर इसको ऑन कंडीशन में रखने के लिए क्या करते हैं कि ये जो हमारा ये जो हमारा पर्टिकुलर बीम दिख रहा है, इसको हम लोग इधर शिफ्ट करते हैं, जो कि इस पिक में आप देख लेते हैं। ओके, यहाँ पर इसको लगा दिए। अब जब ये ऐसा आ गया, जब ये ऐसा हो गया, तो इसको इस तरफ का मूवमेंट ना हो जाए, इसलिए हम लोग ये छोटा सा बीम जो है यहाँ पर लगा के रखे हैं। अब कभी भी मान लीजिए कि टब्स, मान लीजिए किसी कारणवश ग्रेडियंट तो है, इंक्लाइन से नीचे जाना है तो ग्रेडियंट तो मिलेगा ही, तो अगर ये टब बाय द वे अगर बाय मिस्टेक अगर नीचे आ जाता है तो इसका जो एक्सल होगा, एक्सल आके हमारा स्टाउट बीम में लड़ जाएगा और ये नीचे जाने नहीं देगा। ओके, अब बात कर लेते हैं रनवे स्विच के बारे में। रनवे स्विच भी एक सेफ्टी डिवाइस है जिसको हम लोग हमारा जो फर्स्ट स्टॉप ब्लॉक रहेगा उससे नीचे लगाते हैं हम लोग, है ना। इसको इससे नीचे इसलिए लगाया जाता है कि इन केस अगर स्टॉप ब्लॉक के रहने के बावजूद भी टब नीचे आते हैं, या फिर स्टॉप ब्लॉक पार करने के बाद भी कुछ ऐसा कुछ होता है कि हमारा बहुत स्पीड मूवमेंट होगा टब्स का अनकंट्रोल्ड वे में, तो उस केस में एक्सीडेंट से बचने के लिए हम लोग रनवे स्विच लगाते हैं। सबसे पहले इसका पार्ट्स देख लेते हैं हम लोग। इसमें एक लिवर है, इस लिवर से एक रॉड कनेक्टेड है और ये इस पूरे अरेंजमेंट से कनेक्टेड है, ठीक है। ये जो रेल का पार्ट आप देख रहे हैं ये मूवेबल है, मतलब ये इनर साइड, ट्रैक का इनर साइड में ये रेल मूव कर सकता है। ओके, अब ये कैसे मूव करेगा, इस पर्टिकुलर रॉड में अटैच्ड होता है और ये फाइनली जाके हमारा स्प्रिंग अरेंजमेंट से अटैच है, ठीक है। अब इसका ऑपरेशन समझते हैं कि जब ये लीवर हम लोग नीचे की तरफ ऑपरेट करेंगे, जब नीचे की तरफ ऑपरेट करेंगे तो ये रॉड नीचे आएगा। नीचे आने के चलते इस पर्टिकुलर जो पिन देख रहे हैं यहाँ पर, इसके चलते इसका मूवमेंट इस तरफ होगा, इस तरफ होगा तो ये क्या करेगा, ये वाला पार्ट क्या करेगा कि इसको ऊपर खींचेगा, ठीक है। क्लियरली एक बार देख लेते हैं कि जब लिवर ऑपरेट किए तो ये रॉड नीचे आया, नीचे आने के कारण ये भी थोड़ा सा नीचे आया और इसको ऊपर खींच लिया। अब ये जब ऊपर खिंचाएगा तो इसको क्या करेगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट को नीचे ठेलना चाहेगा, नीचे ठेलना चाहेगा तो यहां से तो नहीं होगा, यहां से होगा। यहां से जब भी होगा तो ये पर्टिकुलर पॉइंट जब इधर आएगा तो ट्रैक्स भी इधर आने लगता है। क्यों? जैसे इस पिक में आप देख सकते हैं, लिवर को नीचे किए, ये इधर घुमा। अब यहां पर मेन समझते हैं कि ये ऐसे था और इस पे हम लोग ट्रैक अटैच करके रखे थे, ठीक है। जब ये पर्टिकुलर पॉइंट का नीचे की तरफ मूवमेंट हुआ तो ट्रैक्स इधर खसका। क्यों? क्योंकि यहाँ वाला पॉइंट इस तरफ आ गया और ट्रैक चूंकि इस पर अटैच्ड है तो ट्रैक यहाँ आ गया, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा। अब इसका पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि जब भी अनकंट्रोल्ड वे में मूवमेंट आए होगा टब्स का, तब अब जब यहाँ पर गैप हो चुका है, यहाँ पर कुछ है नहीं, जैसे आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट में गैप हो चुका है, तो यहाँ से डिरेल हो जाएगा और हमारा मेजर एक्सीडेंट से बच जाएंगे हम लोग। अब बात कर लेते हैं मैनहोल के बारे में।
जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हॉलेज रोडवे को अगर ट्रैवलिंग रोडवे की तरह नहीं यूज कर रहे हैं, फिर भी उसमें हम इंस्पेक्शन, मेंटेनेंस और एग्जामिनेशन करने तो जाएंगे ही। पिछले वीडियो में हमने ये लेजिस्लेशन जब डिस्कस किया था तो उसमें देखा था ये चीज, ओके। तो जब ऐसा कुछ करने जाएंगे हम लोग इंस्पेक्शन, एग्जामिनेशन या मेंटेनेंस, तो उस टाइम रोप का मूवमेंट होगा और वो रोप हमको हिट कर सकता है। क्यों? क्योंकि भाई गैलरी का विड्थ तो एक फिक्स्ड है ना, और उसमें अगर रस्सा इधर उधर मूव करता है तो हम कैसे भागेंगे? रस्सा बहुत स्पीड है, नहीं भाग सकेंगे, बच नहीं सकेंगे। तो उस चीज से बचने के लिए हम लोग क्या किए हैं, मैन होल का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो मैन होल का काम क्या है कि जब भी कोई हमारा हॉलेज रोडवे में मूव करेगा और उस टाइम रस्सा का अगर मूवमेंट होता है तब वो शेल्टर ले लेगा मैन होल के अंदर वो पर्टिकुलर पर्सन। अब शेल्टर लेने के लिए भी इसका कुछ डायमेंशन होना चाहिए, ठीक है। उसका डायमेंशन देख लेते हैं कि इसका जो लेंथ होता है वो होता है 0.75 मीटर से 1 मीटर, 1 मीटर से ज्यादा नहीं हो सकता, 0.75 मीटर से कम नहीं होगा, ओके। इसका जो अंदर वाला डेप्थ है यहाँ पे देख सकते हैं आप पिक्स में, ये कम से कम 1.2 मीटर होता है, ओके। इसके बाद इसका जो हाइट होगा वो होगा कम से कम 1.8 मीटर। और बात आई कि जहां पर भी हाइट हमारा 1.8 मीटर या फिर उससे कम है तो जो भी रूफ हाइट होगा वो हम ले, ले लेंगे, ठीक है। अब 0.75 से 1 मीटर क्यों रहता है, 1 मीटर से ज्यादा क्यों नहीं रहता, 0.75 से कम क्यों नहीं होता है? 1 मीटर से ज्यादा इसलिए नहीं रहता है कि जो हमारा टब्स का जो लेंथ होता है वो 1 मीटर से थोड़ा सा ज्यादा होता है। तो 1 मीटर से अगर ज्यादा कर देंगे तो टब्स अगर डिरेल होता है किसी कभी भी, मतलब ट्रैक से उतरता है कभी भी, तो उस केस में क्या होगा कि हमारा टब्स जाके मैन होल में घुस जाएगा, तो छुपने का भी कोई फायदा नहीं है, हिट कर ही देगा हमको, है ना। 0.75 मीटर से कम क्यों होता है? 0.75 मीटर से कम रखने का मतलब है कि आप घुस नहीं पाएगा या फिर घुसिएगा भी तो बहुत कम, एक दो लोग उसमें रह सकेंगे, ज्यादा लोग एकोमोडेट नहीं हो पाएंगे। अब 1.2 मीटर कम से कम क्यों रखा गया है? 1.2 मीटर इसलिए रखा गया कि अच्छे से आदमी लोग शेल्टर ले सके उसमें, ओके। और 1.8 मीटर 6 फीट हाइट है, आप लोग समझ सकते हैं कि हाइट रहेगा कि आदमी खड़ा होकर आराम से उसमें रहे, ओके। अब बात कर लेते हैं कि इसकी कितने दूरी पे लगाना है। तो ये जनरली 10 मीटर की दूरी पे रहता है, लेकिन जहां पे भी ग्रेडियंट 1 इन 6 से कम होता है, लेस होता है, वहां पर हम लोग क्या करते हैं कि इसको 20 मीटर की दूरी पर लगाते हैं। और ये जो है ये मैक्सिमम दूरी है, ओके, 20 मीटर से ज्यादा पे नहीं होना चाहिए, और 10 मीटर वाला भी 10 मीटर से ज्यादा पे नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये सब था हमारा मैनहोल के बारे में। अब उसके बाद सबसे मेजर बात यह आई कि हमको पता कैसे चलेगा कि मैनहोल कहाँ पे है, क्योंकि सब तो अंधेरा रहता है खदान के अंदर। तो उस चीज के लिए क्या किए हम लोग, हम लोग के पास तो सिर्फ एक कैप लैंप रहता है, उससे क्या पता चलेगा काला काला में। अगर इमरजेंसी कंडीशन में दिमाग ऐसे ही डिस्टर्ब रहेगा तो उस चीज में हम लोग को पता करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हमारा मैन होल रहेगा उससे 0.3 मीटर कम से कम, उसके अराउंड 0.3 मीटर इधर इधर इधर, मान लीजिए ऊपर तो रूफ ही हो गया है, तो 0.3 मीटर कम से कम हम लोग व्हाइट वॉशिंग इसका कर देते हैं ताकि एक इंडिकेशन मिले कि हाँ भाई इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपका मैन होल है, आप जल्दी से आके इसमें छुप सकते हैं। ओके, तो ये सब था बात हमारा मैन होल के बारे में। अब बात करते हैं जैज रेल के बारे में। जैज रेल भी एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि हम लोग यूज करते हैं कि जब हमारे टब्स ओवर स्पीड हो जाते हैं तो उस टाइम टब्स को गिरा देगा ये और एक्सीडेंट से बचाएगा। अब देखते हैं कैसे काम होता है। जैसे यहाँ पर जो दिख रहा है, हम लोग जानते हैं जनरली कि टब्स अगर लेवल गैलरी है तो सीधा ही रहेगा, मतलब ट्रैक्स सीधा ही रहेगा। ओके, तो अब क्या हुआ कि कभी भी बहुत ज्यादा स्पीड में आ रहा है ट्रैक्स, तो ये तो कहाँ तक जाएगा किसी को अंदाजा नहीं, कहीं जाके किसी को हिट कर सकता है, तो इससे एक्सीडेंट हो सकता है। तो इस चीज से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि रेल का एक पर्टिकुलर सेक्शन को हम लोग कर्व कर देते हैं। जैसे यहाँ पर आप दिख रहा है आपको, इस पर्टिकुलर सेक्शन में क्या किया है कि कर्व कर दिया इस पर्टिकुलर कर्व ट्रैक्स को, रेल्स को। अब इसमें होगा क्या कि जब भी आपका मूवमेंट स्लो रहेगा टब्स का, उस टाइम तो ये अच्छा से इसको पार कर जाएगा, नेगोशिएट कर लेगा। लेकिन जब बहुत ज्यादा एक्सेसिव स्पीड रहेगा तो उस केस में क्या होगा कि टब्स इसके आसपास गिर जाएगा और आगे नहीं जा पाएगा, जिससे हमारा बहुत मेजर एक्सीडेंट रुक सकता है, टल सकता है। ओके, अब बात करते हैं बैक कैच के बारे में। बैक कैच क्या होता है? बैक कैच जनरली हम लोग बैकवर्ड मूवमेंट के लिए, बैकवर्ड मूवमेंट रोकने के लिए, बैकवर्ड मूवमेंट ऑफ टब को रोकने के लिए हम लोग यूज करते हैं। अब इसका अरेंजमेंट पहले देखते हैं, तब इसका वर्किंग हम लोग देखेंगे। बैक कैच में क्या होता है कि इस दोनों रेल्स के बीच में एक अरेंजमेंट कुछ ऐसा रहेगा। ये एक रेल का सेक्शन है जो कि पाइवट किया गया है। इसका मूवमेंट कैसे होगा, देखिए यहाँ पर इसका मूवमेंट ऐसे हो सकता है, ठीक है। इस पर्टिकुलर पॉइंट से इस पर्टिकुलर रेल को हम लोग हिंज करके रखे हैं और इसका मूवमेंट ऐसे होगा, मतलब इंक्लाइन के डायरेक्शन में होगा। इस ये नीचे जाएगा और ये ऊपर उठ सकता है। इसका कभी भी मूवमेंट ऐसा और ऐसा नहीं होगा, कहीं के नीचे कहाँ धसेगा, ये जगह नहीं है, इसीलिए इसका मूवमेंट ऐसे हो सकता है। अब ये काम कैसे करता है, मान लीजिए आपका टब्स आया, टब्स जब आया तो सबसे पहले टब्स का कौन सा पार्ट टकराएगा इससे, एक्सल टकराएगा, क्योंकि जो एक्सल होता है इस पिक में देख रहे हैं, जो एक्सल होता है वो सबसे बॉटम मोस्ट पार्ट में है। तो इससे एक्सल टकराया, ये नीचे हो जाएगा, नीचे होगा और ये थोड़ा सा उठ जाएगा, पहला एक्सल पार हो गया। अब जैसे मान लीजिए ये आपका टब है और ये व्हील्स है, इसमें एक एक्सल है, इसमें एक एक्सल है। जब पहला वाला एक्सल जब इधर से मूवमेंट हो रहा है तो ये पहले टकराएगा, ये जब इससे टकराएगा तो इसको नीचे की तरफ ठेलेगा और ये थोड़ा उठेगा और ये एक्सल पार हो गया। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे बात करते हैं, जैसे ही इससे एक्सल का लोड हट गया, इस पर्टिकुलर पॉइंट से एक्सल का लोड हटा, तो फिर यही कंडीशन में आ जाएगा। मतलब अभी जो ये नीचे चला गया था अभी जो ये नीचे चला गया था, ये फिर से अपना नॉर्मल पोजीशन में ये वाला आ गया। अब दूसरा एक्सल आया, दूसरा एक्सल भी वही कहानी करके चला गया, इसको नीचे की ओर ठेल दिया और ये थोड़ा सा ऊपर उठा और आगे चला गया, ठीक है। ये हो गया, पार हो गया टब इसका। अब अब इसका काम क्या है एक्चुअल अब यहाँ पर दिखता है। मान लीजिए टब कुछ दूर जाके इंक्लाइन में, मान लीजिए जैसे कि ये आपका इंक्लाइन है, यहाँ पर आप लगा के रखें, यहाँ पर आपका पर्टिकुलर टब जाके रुक गया, ब्लैक पेन ले लेते हैं, यहाँ पर आपका टब जाके रुक गया, ठीक है। किसी कारण यहाँ पर आपका बैक कैच लगा हुआ है, किसी कारणवश ये इसका बैकवर्ड रनवे हुआ, ठीक है। अब क्या होगा, जैसा हम लोग इसी में शुरुआत में समझे थे कि ये पूरा अरेंजमेंट का, ये पूरे अरेंजमेंट का कभी भी मूवमेंट ऐसा इस डायरेक्शन में नहीं हो सकता है, तो हमारा जो पीछे वाला एक्सल होगा, जो बाद में पार किया जाए, जो लास्ट टब का पीछे वाला एक्सल होगा, वो आके इससे टकराएगा, यहाँ पर टकराएगा। मान लीजिए आपका बैक कैच है, रेड पेन ले लेते हैं, बैक कैच है मान लीजिए आपका, इसमें आके टकराया और इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट को रोक देगा, ठीक है। फिर से एक बार देख लेते हैं क्या होता है कि जैसे ही ये पीछे वाला एक्सल आके इसमें लड़ेगा, ये अब तो इसका मूवमेंट ऐसे नहीं हो सकता है, तो ये आके इसमें रुक जाएगा, यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमारा टब्स आके रुक जाएगा। तो ऐसे हमारा बैक कैच काम करता है। अब बात करते हैं एज क्राफ्ट डिवाइस के बारे में। एज क्राफ्ट डिवाइस हम लोग फॉरवर्ड रनवे के केस में यूज करते हैं फॉरवर्ड रनवे से बचाने के लिए, ठीक है। इसका अरेंजमेंट समझते हैं। जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है दो रेल्स हैं, इस रेल के बीच में ये पूरा अरेंजमेंट रखा हुआ है, ठीक है। ये कुछ ऐसा होता है और इसको हम लोग हिंज कर देते हैं कोई स्लीपर पे या फिर रेल के बीच में कभी भी, ठीक है। अब वर्किंग समझते हैं क्या होगा। जैसा कि हम लोग देखें अभी कि जब भी कोई टब आएगा तो उसका सबसे पहले नीचे से क्या टकराएगा, एक्सल टकराएगा, ठीक है। अब एक्सल आके जब इस पर टकराएगा तब अब हम लोग जान रहे हैं कि टब में मूवमेंट है, मूवमेंट में फोर्स है, फोर्स क्या करेगा, इसको नीचे दबा देगा। जब ये पार्ट नीचे जाएगा तो इसमें ऐसा अरेंजमेंट है कि ये ऊपर उठ जाएगा, ठीक है। यहां पर देखिए, जब हमारा टब इस पर चढ़ा, ए पॉइंट पर चढ़ा, तो ये ऐसा है, इस पिक में देखिए, और बी पार्ट जो है ऐसे उठ गया है, ये बी हो गया, ये ए हो गया। यहां देखिए, जैसे ये है, ये ए है, ए ऐसे दबे, ये एक्सल आ रहा है, इसको लड़ा इससे और दबा दिया नीचे की तरफ। नीचे की तरफ क्या होगा, और जो बी हमारा था वो ऐसे उठ जाएगा, ठीक है। अभी ये पोजीशन है, इस पर चक्का चढ़ा, चक, ट, एक्सल चढ़ा हुआ है और ये पीछे वाला उठ गया ऐसे, ठीक है।
उठ गया ये वाला। अब जब स्लो मूवमेंट होगा, जब स्लो मूवमेंट होगा टब का, तब क्या होगा कि जैसे ही ये एक्सल हटेगा, इस अरेंजमेंट को टाइम मिल जाएगा कि ये ऐसा फिर से हो जाए, मतलब बी अपने पोजीशन में ऐसे आ जाए और ए अभी, मतलब देखिए बी हमारा जो होगा वो नीचे आ जाए और ए ऐसा हो जाए, ठीक है। सिमिलरली जब ये आके इस पे टकराएगा तो नीचे ठेलेगा और ये उठ जाएगा। हो गया ये चीज, समझ गए। अब जब फास्ट मूवमेंट होगा, फास्ट मूवमेंट के केस में यह आपका व्हील्स है, इसमें एक्सल्स है। फास्ट मूवमेंट केस में मान लीजिए पहला एक्सल ए पर आके चढ़ गया और बी उठ गया ऐसे, लेकिन फास्ट मूवमेंट के कारण टाइम बहुत कम है इसको अपने ओरिजिनल पोजीशन में जाने के लिए, तो जैसे ही ये रिलीज करेगा तब तक दूसरा एक्सल आके इसको हिट कर देगा बी पॉइंट को। अब बी क्या करेगा, बी वाला पॉइंट हमारा एक्सल में फंस गया और इस पूरे कंप्लीट अरेंजमेंट को रोक देगा या तो गिरा देगा। ऐसे हमारा एज क्राफ्ट डिवाइस काम करता है। इसको एक बार फिर से देख लेते हैं कि हमारा टब्स आया, इसको नीचे ठेला, ये वाला उठ गया और एक्सल आके इस बी पॉइंट में लड़ गया और रुक गया। ऐसे ही हमारा एज क्राफ्ट डिवाइस काम करता है। ओके, अब बात करते हैं ड्रॉप वॉरविक में। ड्रॉप वॉरविक भी हम लोग फॉरवर्ड रनअवे को से बचाने के लिए हम लोग ड्रॉप वॉरविक यूज करते हैं, ठीक है। ड्रॉप वॉरविक में क्या होता है कि एक स्टाउट बीम, बहुत मोटा सा बीम, चाहे लोहा का रेल सेक्शन ले लीजिए, जो ले लीजिए, वो हम लोग यूज करते हैं। उसके बाद इसको क्या करते हैं कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे देखिए, इसको हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए ये आपका बीम है, ठीक है। इस बीम में हम लोग एक, जैसे डी लिंक कैसे होता है, टब्स में ये है और इसमें डी लिंक लगा हुआ है, इसी बीम के ऊपर में हम लोग ऐसा एक यू सेक्शन बना दिए, ठीक है। अब ये यू सेक्शन बनाने का क्या काम है, यू सेक्शन बनाने का काम है कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे यू सेक्शन जाके घुसेगा और यहाँ से एक आई बोल्ट हमारा जाके घुस जाएगा, तो उसको जाम कर देगा। इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ही हिंज हो गया और इस आई बोल्ट को हम लोग एक रस्सी से अटैच कर दिए, ठीक है। अब दूसरा वाला जो पॉइंट है इस इसी बीम का, ये बीम भाई है यहाँ पर, तो इसका दो पॉइंट होगा ना, दो एंड होगा ना, तो एक एंड का कहानी हो गया, दूसरे एंड का कहानी समझते हैं। दूसरे एंड में क्या है कि ये, ये भी एक हिंज है और इसका मूवमेंट, जैसे हम लोग दरवाजा में जो हिंज रहता है उसका मूवमेंट कैसा होता है, दरवाजा ऐसे मूव कर सकता है, तो इसी को हम लोग वर्टिकली देख सकते हैं, इसका मूवमेंट ऐसा हो जाएगा, ठीक है। यहां पर हो गया इसका भी कहानी। अब जब भी फॉरवर्ड रनवे होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस लाइट वायर को खींच लेंगे, हल्का वायर जो होगा खींच लेंगे, खींचेंगे तो क्या होगा, आई बोल्ट हमारा यहाँ से निकल गया, आई बोल्ट इस पॉइंट से निकल गया, तो ये एंड अब फ्री हो गया। अब तो ये हवा में जो मतलब वहाँ से तो अटैच अब नहीं है, तो अब अटैच नहीं है तो ग्रेविटी के कारण ये हमारा नीचे आ जाएगा। नीचे आके क्या करेगा, ये मान लीजिए आपका रूफ है या मान लीजिए आपका फ्लोर है, रूफ एंड फ्लोर। तो अब ये क्या करेगा, आपकी गैलरी को ब्लॉक कर दिया, ये ब्लॉक करेगा, जो भी टब आएगा हिट करेगा और वहीं रुक जाएगा। ऐसे हमारा ड्रॉप ओवरविक काम करता है। उसके बाद बात करते हैं बफर का। बफर हम लोग कहाँ लगाते हैं? बफर हम लोग वहाँ पर लगाते हैं जहाँ पर हमारा रेल या फिर ट्रैक एंड हो रहा है। और जनरली कहाँ एंड होता है? हमारे फेस पर। मान लीजिए आपका फेस जो है यहाँ पर एसडीएल चल रहा है, यहाँ पर आपका फेस है, ये आपका फेस है, यहाँ पर एसडीएल लोडिंग कर रहा है इससे। तो हम लोग एसडीएल में कहाँ लगाते हैं लोडिंग पॉइंट? कम से कम 10 मीटर की दूरी पर लगाते हैं कि जो कि हमारा अच्छा रहता है लोडिंग, है ना। तो अब लोडिंग पॉइंट पे लगाते हैं तो एक एंड तो आपका रेल का जाके यहाँ पर एंड हो गया ना। अब तब आप छोड़िएगा बहुत स्पीड से तो क्या करेगा, अगर मूवमेंट ज्यादा, अगर स्पीड उसका हुआ तो जाके उतर जाएगा टब यहाँ पर। तो आप लोडिंग क्या करिएगा, आप तो टबे उठाते रह जाइएगा, ठीक है, पहला बात। दूसरा चीज, मान लीजिए आपका ट्रैक उस जगह पर एंड हो रहा है और एक पर्टिकुलर पोजीशन पे एंड हो रहा है और उसके पास कोई गैलरी है जहाँ पर आदमी आना जाना कर रहा है, टब भेज रहे हैं, टब उतर गया वहाँ से और आदमी पार हो रहा है, मार दिया उसको जाके, तो फिर तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो इस चीज से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक प्रॉप मोटा सा, चाहे एक रेल का सेक्शन, कुछ भी मोटा सा एक बीम हम लोग लगा देते हैं रूफ और फ्लोर के बीच में और इसी ट्रैक के बीचों बीच। तो क्या होगा, अब अब टब्स आएगा, इसी में लड़ जाएगा और वहीं रह जाएगा, कुछ अब नुकसान भी नहीं होगा, नहीं वो नीचे उतरेगा, ठीक है। ऐसे हमारा बफर काम करता है। अब बात कर लेते हैं सिग्नलिंग अरेंजमेंट। पिछले वीडियो में भी सिग्नलिंग अरेंजमेंट हमने देखा था, इसमें क्या होता है, दो वायर है, उसके बाद ये हमारा 30 वोल्ट से ज्यादा नहीं होता है, इंट्रिंसिकली सेफ होता है। इंट्रिंसिकली सेफ क्यों होगा, क्योंकि अगर इससे कोई चिंगारी जनरेट होगा तो उसका इतना पावर नहीं रहेगा कि वो आपके पर्टिकुलर इन्फ्लेमेबल मिक्सचर अगर मौजूद है वहाँ पर तो उसको इग्नाइट कर दे, इसीलिए, ठीक है। उसके बाद इसको हम लोग पिछले वीडियो में भी देखे थे कि इसका अगर हमको अलार्म बजाना, ये कहाँ यूज करते हैं सिग्नलिंग अरेंजमेंट, ये यूज करते हैं हमारे हॉलेज रोडवे में कि मान लीजिए कहीं भी हमको अलार्म देके ऑपरेटर को कहना है कि भैया आप रोक दो, चाहे चालू करो, चाहे कुछ भी करिए, कोई भी सिग्नल देना है हमको, तो इसलिए इसको यूज करते हैं, है ना। तो अब इसको ऑपरेट करने के लिए क्या करते हैं कि इन दोनों वायर्स को घसते हैं। एक रॉड ले लीजिए, उससे वायलिन की तरह बजाने लगिए उसको पकड़ के इसे इसे, ओके।
जब इन दोनों का आएगा कांटेक्ट तो सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और जहाँ भी ऑपरेटर बैठा है वहाँ पर एक अलार्म बजेगा और एक छोटा सा लाइट भी उसके पास जलने लगता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा अरेंजमेंट ये जो बताए थे, थोड़ा स्पीड इसलिए जा रहे हैं कि पिछले वीडियो में सब डिस्कस कर लिया। उसके बाद ये क्या किए थे हम लोग, पिछले वीडियो में ये भी बताए थे कि इस पर मान लीजिए कोई एक तार है, उस तार से हम लोग एक वायर अटैच कर दिए और उसको ऐसे ही छोड़ दिए। जब हमको अलार्म बजाना होगा इस तार को आप घसने लगिए अगला वाला में, तो सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और फिर वैसे ही अलार्म बजेगा और लाइट जलेगा, ठीक है। ऐसे हमारा सिग्नलिंग अरेंजमेंट काम करता है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं ड्रैग या बैक स्टे, ठीक है। बैक स्टे हमारा नाम से ही पता चल रहा है कि बैक में स्टे करेगा, बैक में ही रहेगा। मतलब जो हमारा ट्रेन ऑफ टब्स होगा, जो लास्ट टब है उसके बैक में हम लोग लगाते हैं। अब बैक में कहाँ लगाते हैं हम लोग आगे देखेंगे। दूसरा, इसको ड्रैग क्यों कह रहे हैं? ड्रैग इसलिए कह रहे हैं कि, कि घसराते हुए जाता है। जब हमारा टब्स का मूवमेंट होता है तब ये घसराते हुए जाता है ऊपर की ओर, है ना। उसके बाद अब बाइक अटैच इसको कहाँ पर करेंगे हम लोग? अटैच हम लोग करते हैं एक्सल में, ठीक है। अब आपके दिमाग में आ सकता है कि पीछे तो दो चीजें, एक तो डी लिंक है, एक तो हमारा क्या है, एक्सल है। तो हम लोग एक्सल में ही क्यों करेंगे? आपका डी लिंक तो अपने ही बेचारा जब तब मूव करेगा तो डी लिंक ऐसे ऐसे झूलते रहता है, तो जब झूलते रहेगा तो हमारा ड्रैग अगर उसमें लटका देंगे तो वो कैसे सेफ्टी डिवाइस की तरह काम करेगा, इसीलिए। और एक्सल तो हमेशा फिक्स रहता है, मजबूती की तरह चलता है, तो इसी में हम लोग इसको ये वाला पार्ट इसका अटैच कर देते हैं ऐसे, और दूसरा सेक्शन हमारा नीचे की तरफ घसराते हुए जाता है। अब कैसे काम करेगा? जब भी आपका बैकवर्ड रनवे हो रहा है, और इसका हमारा खुद का एक्सपीरियंस है वही समझाते हैं, उसके बाद बताते हैं। जब हमने सबसे पहला अपना ट्रेनिंग किया था, वोकेशनल ट्रेनिंग जब पहला हमने किया था, तो उस माइन में वन इन 3.5 ग्रेडियंट था। उस पर्टिकुलर माइन का डायरेक्ट rope haulage चल रहा था, और हम लोग मतलब वहाँ पर क्या होता था कि हॉलेज रोडवे को ट्रैवलिंग रोडवे की तरह हम लोग यूज करते थे, तो कुछ दूरी तक ही करते थे, ज्यादा दूरी तक नहीं करते थे। तो क्या हुआ था कि हम लोग ऊपर की तरफ जा रहे थे, शिफ्ट खत्म हुआ था, ऊपर की तरफ जा रहे थे, माइन से उठ रहे थे, तो उस टाइम हमारा हॉलेज चालू हो गया, रस्सा चालू हो गया। अब उस टाइम क्या हुआ कि हम लोग मैन होल में जाके छुप गए, ठीक है, शेल्टर ले लिए वहाँ पे। अब उसी टाइम जब मूवमेंट हो रहा था तो किसी कारणवश रस्सा टूट गया। रस्सा टूटा तो बहुत ज्यादा रफ्तार से हमारा टब्स नीचे आया, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे आपका इंक्लाइन है, इसमें रस्सा टूट गया तो टब्स नीचे ही आएगा ना, तो नीचे आया, नीचे आया तो संजोगवश जिस मैनहोल में हम थे उसी मैनहोल के सामने ये ड्रैग क्या किया कि नीचे आके गड़ गया धरती में और टब्स को गिरा दिया दोनों तरफ। लेकिन लकीली ये हुआ था कि हम एक इस मान लीजिए ये मैनहोल में है तो ये दूसरे तरफ गिराया और कोयला वगैरह आके मेरे ऊपर न लगा। तो ऐसे ये ड्रैग काम करता है कि ये आपका गड़ जाएगा जमीन में और गिरा देगा टब्स को, तो इससे हमारा बहुत मेजर एक्सीडेंट बच सकता है। अब मान लीजिए उसी हॉलेज रोडवे में अगर हम लोग चल रहे होते और ऐसा कुछ हुआ है तो उस केस में तो आज आदमी साफ हो गया रहता है एकदम। तो इसीलिए हम लोग मैन होल भी देते हैं और इसीलिए हम लोग ड्रैग भी लगाते हैं, ठीक है।
ये था हमारा कंप्लीट वीडियो सेफ्टी डिवाइसेस के ऊपर, और आज हमारा हॉलेज सिस्टम खत्म होता है। इसके बाद हम लोग एक नया टॉपिक के साथ मशीनरी को चालू करेंगे। आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छे समझ में आया होगा। Thank you very much once again for supporting and watching the video. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जहां भी निकलिए मास्क लगा के निकलिए घर में, and staysafe in your home. Thank you very much for watching the video again. Thank you.